केंद्रि मानव संसादन मंतरी प्रकाश जाविदकर तथा मुख्यमंत्री जेराम ठाकुर ने कांगडा जिला के धर्मशाला के निगटर जदरंगल में हीमाचल प्रदीश केंद्री विष्विद्याले परीसर की आधार शीला रखी केंद्री मानव संसाधन मंतरी प्रकाश जाविदकर ने अपने संबोधन के दुरान कहा कि अगर सबसे बढ़िया जगा हिमाचल ने दी है तो सबसे बढ़िया केंद्री विश्यविद्याले यहां जल्दी बन कर तैयार होगा उन्हें कहा कि पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी उन्हें कहा कि यह मोदी सरकार है जो बोलती है वो करके दिखाती है इस अफसर पर उन्हें कहा कि शिक्षा की सुद्रिडव गतिशील रास्ट निर्मार में महतपून भूमिक होती है उन्होंने कहा कि केंदर सरकार ने ये सुनिश्चित बनाया है कि परतेक स्कूल में पुस्तका लहो उन्होंने बताए कि केंदर सरकार विश्य विद्याले परिसर का निर्मान शीगर करना सुनिश्चित बनाने के लिए हर संभव साइता भी परदान करेगी जाविदकर ने कहा कि केंदर सरकार पाकिस्तान को उसके द्वारा घाटी में प्रयोजित आतंकी गतिविदियों का मूँ चोड़ जबाव देगी उन्होंने कहा कि केंदर सरकार ने पाकिस्तान से मोस्ट फेवरिट नेशन का दर्जा हटाया है साथ ही केंदर सरकार ने कश्मीर के खूरियत निताओं को परदान की गई सुरक्षा भी वापिस ले ली है उन्होंने कहा कि आतंकी फंडिंग पर भी केंदर सरकार नजर रखे हुए है और अनेक कदम उठाए जा रहे हैं और सेना द्वरा घाटी में आतंकियों के खिलाफ कठोर कारवाई अमल में लाई जा रही है तथा अनेक आतंकवादियों को मार गिराया गया है उन्होंने कहा कि परदान मंत्री ने जम्मू कश्मीर में आतंकी गतिविद्यों से निपटने के लिए सेना को खुली छूट भी दे रखी है कि सबसे बड़ी अगर जगर हिमाचल ने विश्व इद्याले की दी है राज्य सरकार में तो सबसे अच्छा विश्व इद्याले यहां बनेगा जल्दी बनेगा और उसके लिए पैसे की कोई कमी नहीं रहेंगे यह मोधी सरकार है जो बोलती है वो करती है और करके दिखाती है आज एक विश्विद्या लेते हो गटनोंगा इसमें तो आपको यह अडिमिशन नहीं ले नहीं लेकिन आप में इसे आपके बेटे-बेटी पोटा-पोथी ऐसे लोग एडिमिशन ले सकते हैं उनके लिए एक शुविद्या हुई लेकिन देश वर्ष का आएंगे क्योंकि केंद्वे विश्विद्याले जो होता है उसमें प्रलेश के लिए परिक्षा होती है और परिक्षा के तहर्ष जो मेरिक में आते हैं उनको प्रविश मिलता है तो हिमाचल के लोग तो होंगे ही लेकिन साथ ही साथ देश्वर से आएंगे तो जैसे शांतर कुमार जी इंगित कर रहे हैं कि शिक्षा का विस्तार बहुत हुआ लेकिन इस विश्विद्याले आने से और जो अभी शुरूई है दोजार से जादा चात्र है लेकिन इसको और जादा मद्बूत करेंगे और यह नया विश्विद्याले धरवशाला और देहरा के कैंपस में जब पूरी तरह से शुरू होगा तब हिमाचल का ही नहीं पूरे इस शेत्र का एक नया स्तर कहां देखने को मिलेगा तो हिमाचल केंद्री विश्विद्याले ने देखने को मिलेगा ऐसा लोग कहेंगे यह मुझे पूरा मरसा इस मौके पर मुके मंतरी जहराम ठाकुर ने कहा कि केंद्री विश्विद्याले के दो अलग अलग स्थानों पर दो परिसर होंगे और विश्विद्याले का यह विशाल परिसर एक हजार हेक्टर से अधिक शेत्र में स्तापित होगा उन्हेंने बताया कि इन दोनों परिसरों में ना केवल क्षेत्र के यवाओं को गुनात्मक शिक्षा उपलब दोगी बलकि क्षेत्र में आर्थिकी गतिविद्यों को भी बड़ावाम मिलेगा उन्हेंने कहा कि विशिविद्याले वर्ष 2010 में क्रियाशील कर दिया गया था परंतों विशिविद्याले के दोस्तानों पर अपने परिसर प्राप्त कर लेने के लिए लगभग नौ वर्ष का समय लग गया उन्हेंने कहा कि केंद्री मानव संसादन विकास मंत्राले और यूजीसी के मानकों के अनूप आने वाले समय में विशे विद्याले में 14 स्टडी स्कूल तथा 70 अधिन विभागों के अतिरिक तह 40 अधिन केंद्र स्टापिट किये जाएंगे जैराम ठाकों ने बताया कि परदेश सरकार शिक्षा के गुनात्मक सुधार के लिए विशे इस ध्यान दे रही है उन्हेंने कहा कि इन दोनों परिसरों के निर्मान पर 1300 करोड रुपे से अधिक व्याई किये जाएंगे और ये संस्थान क्षेतर में उचतर शिक्षा का लुगों की तरफ से होता था विधान सबब में विपक्ष की तरफ से होता था उसका आज जो है वो पुरा वो प्रशन समाप्त हो गया आज वीदियवत धन्ज से जो है जेंदरी विशेवदाले धर्मशाला का कातन हो गया दोनों कैंपस धर्मशाला का भी और देहरा का और उसके साथ मैं हमारी कोशिश है कि तीन साल के कारेकाल में इस विश्वताले के जो हमारे जो भवन है बन करके वो जमीन पर खड़े हों देखें रोग और उसका लाब देए और उसके साथ मैं मैं प्रकाश जावडेकर जी का धन्यावाद करता हूं कि मौसम खराब होने के जो नाम नहीं हो पारी अब कोई बात नहीं है जो हमारी जरूरत थी जरूरत के मताबिक हम पुरा कर चुके हैं बाकी छोटी मोटी आपटारिकता रहेंगी उनकों पूरा करते रहेंगे अब काम जमीन पर होगा वहें कारकरम के दोरान शहीद तिलक राज जो की हाल ही में पुलवामा में आतंकी हमले में शहीद हुए थे उनकी शरदांजली के लिए दो मिन्ट का मौन भी रखा गया एच्टूडे के लिए धरमशाला से निर्बजीत निप्पी की रिपोर्ट